AMU SCHOOL का फॉर्म निकल चुका है। इसकी पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, जिसमें आपको मैं पूरी चीज़ बताने वाला हूँ। फर्स्ट सिक्स नाइन्थ इलेवन का कैसे एडमिशन होता है, क्या एंट्रेंस बेस्ड होता है, इसमें हॉस्टल की मिलता है कि नहीं मिलता है, और इसके कितने कितने मार्क्स आने चाहिए क्वालिफिकेशन इंटरव्यू क्लियर करने में, और स्कूल का मीडियम क्या क्या, कौन किस किस मीडियम में आप इसका पेपर दे सकते हैं, और किस स्कूल में कितनी सीटें हैं, फीस स्ट्रक्चर बताने वाला हूँ आपको, एनुअल फीस स्ट्रक्चर कितनी होनी है इसमें, हॉस्टल कौन कौन सा मिलेगा आपको, किस इसमें हॉस्टल अवेलेबल है, किसमें नहीं है, तो फॉर्म कैसे फिल होगा, सब पूरे प्रोसेस आपको मिलने वाला है। इसमें रिफंड पॉलिसी भी आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके बच्चे का एडमिशन हो गया, आप कैंसिल करना चाहे तो कितने पैसे रिफंड होंगे, पूरी चीज आपको मिलने वाली है। और आपका बच्चा अगर हैंडीकेप है विजुअल, तो उसका क्या कौन सा स्कूल चूज करना चाहिए जिसमें आपके बच्चे का एडमिशन होना कंफर्म है। तो ये वीडियो अच्छे से देखिए। अब अगर इस इंट्रोडक्शन की बात करें कि स्कूल कौन कौन से है इसमें AMU में, तो ये सारे आपके नौ स्कूल है। इसमें जो सैयदना ताहिर सैफुद्दीन स्कूल है, S T S high school, R M P S AMU city school है, एएमयू गर्ल्स स्कूल है, एमडी स्कूल है जो विजुअल चैलेंज के लिए अगर आपका बच्चा हैंडीकेप है। दूसरा जो एएमयू अब्दुल है, A B K high school, AMU city high school, Abdullah school, और ये एस एच स्कूल है, सीनियर सेकेंडरी गर्ल्स स्कूल। सिर्फ गर्ल्स के लिए भी अलग स्कूल करके ये सारे स्कूल है। इसका जो सिलेबस होता है वो एनसीईआरटी के थ्रू होता है, सीबीएसई एनसीईआरटी के थ्रू होता है, यही पढ़ाई होती है इसमें। जो अंदर एडमिशन फीस स्ट्रक्चर की बात करें कि किस साल में कितने कितनी फीस होती है, तो फर्स्ट क्लास से एट क्लास तक बॉयज के लिए जो फीस है वो आपकी चार हजार नौ सौ बीस रुपए है, जो एनुअल फीस है। इसको आप इंस्टॉलमेंट में जमा कर सकते हैं, जो बारह सौ तीस रुपए लगेगी। फीस इसकी बहुत कम है आपके जो फर्स्ट से एट क्लास तक है, इसलिए इसमें एडमिशन बहुत सारे बच्चे लेते हैं। अब अगर नाइन्थ से टेंथ की बात करें बॉयज के लिए तो सात हजार तीन सौ बीस रुपए सिर्फ, जिसकी अठारह सौ तीस रुपए इसकी इंस्टॉलमेंट पर इंस्टॉलमेंट आपको देनी होगी। गर्ल्स की बात करें फर्स्ट से टेंथ क्लास तक तो चार हजार नौ सौ बीस रुपए लगेगा, इंस्टॉलमेंट बारह सौ तीस रुपए लगेगा। सिर्फ इसी फीस है इसकी एनुअल फीस चार हजार, पांच हजार, सात हजार ऐसी फीस है। तो आप इसके इसमें एडमिशन जरूर दिलवाएं बच्चे का। इसमें आपको हॉस्टल भी प्रोवाइड करेंगे और आपका फूड चार्ज भी होगा, वो एक्स्ट्रा मिलेगा, इससे एक्स्ट्रा है। और जब आपके बच्चे का एडमिशन होगा तो सौ रुपये पर चार्जेबल लगेगा अलग, और ये दो सौ रुपये पर एनम लगेगा आपका अलग से, जो बच्चे के फंड में जाएगा। तो ये फीस बहुत कम है, इसमें बच्चे का एडमिशन जरूर करवाएं आप। हॉस्टल अगर देखा जाए किस किस में हॉस्टल अवेलेबल है, तो सबसे पहले जो स्कूल है आपका सिक्स क्लास के लिए S T S school, ninth class के लिए S T S school, AMU girls school, एक और जो है ये विजुअल चैलेंज जो है एमडी स्कूल। सिर्फ इन स्कूलों में हॉस्टल अवेलेबल है, इसके अलावा किसी स्कूल में भी हॉस्टल अवेलेबल नहीं है। तो जब आप इसका फॉर्म फिल करवाएंगे तो ये वाला स्कूल जरूर सिलेक्ट करें पहले, क्योंकि आपके बच्चे बाहर रहता होगा, आपको स्कूल में हॉस्टल भी चाहिए। तो जो आप पहले फिल करेंगे जो स्कूल, उसी में आपको हॉस्टल मिलने के चांसेस ज्यादा है। वो हॉस्टल के बिहाफ पे आप ये एडमिशन फॉर्म फिल करें। अब अगर रिफंड पॉलिसी की बात करें कि अगर आपके बच्चे का एडमिशन हो गया और किसी वजह से आप इसका कैंसिल करवाना चाहते हैं, एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं, तो कितने दिन के अंदर में करना चाहिए कि आपको हंड्रेड परसेंट पैसा रिफंड हो जाए। तो रिफंड पॉलिसी जो इसकी है वो आपका हंड्रेड परसेंट अगर रिफंड चाहते हैं आप कैंसिलेशन के बाद, आपके बच्चे का एडमिशन कैंसिल के बाद, तो हंड्रेड परसेंट रिफंड जो होगा वो पंद्रह दिन के अंदर में होगा। इसके जो टोटल नोटिफिकेशन है कि कब इसका फॉर्म आएगा, कब इसकी लास्ट डेट है, तो उसके बाद आपके पंद्रह दिन के अंदर में अगर आप कैंसिल करवा रहे हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट पैसा रिफंड होगा। ऐसी नाइन्टी परसेंट रिफंड होगा अगर आप पंद्रह दिन के अंदर में करवाएं इसका रिफंड, तो आपको नाइन्टी परसेंट दिन होगा। सी ये एट्टी परसेंट रिफंड है और फिफ्टी परसेंट रिफंड है तीस दिन के अंदर। अगर तीस दिन के अंदर में आपका एडमिशन कैंसिल करा है तो फिफ्टी परसेंट है, और तीस दिन के बाद अगर आप करवा रहे हैं तो जीरो परसेंट रिफंड है, यानी एक भी पैसे आपको रिफंड नहीं होगा। तो तीस दिन के अंदर अंदर में आपको किसी तरह इसको कैंसिल कराना होगा। एमयू के अगर ईमेल की बात करें, अगर ईमेल करना चाहते हैं तो आपका ये है और टेलीफोन नंबर ये है आपका, अगर कॉन्टैक्ट करना हो। ये ड्यूरिंग ऑफ ऑफिस आवर्स में ही होगा, दस से पाँच जो होता है। एडमिशन प्रोसीजर की अगर बात करें कि कैसे एडमिशन होता है, ये फर्स्ट सिक्स नाइन्थ में कैसे एडमिशन ले जितने भी स्कूल हैं एमयू के। तो सबसे पहले अगर हम क्लास फर्स्ट की बात करें तो क्लास फर्स्ट में बॉयज़ की बात करते हैं, स्कूल में बॉयज़ स्कूल में कैसे एडमिशन होगा, तो इसमें दो मीडियम होता है, इंग्लिश मीडियम और उर्दू मीडियम। तो ये दोनों मीडियम में इसका एडमिशन होता है, इन दोनों मीडियम में से आपको करना है। तो इसमें अलग अलग सीटें बांट रखी है इन्होंने। इंग्लिश मीडियम की अगर स्कूल देखें तो तीन स्कूल दिखा रहा है, S T S school, M U A B K high school और ये तीसरा अब्दुल्ला स्कूल। ये तीन स्कूल है, इसमें जो सीटें हैं एस टी एस में पैंतीस सीटें निकली है, एम यू ए बी के में पैंतीस सीटें हैं, अब्दुल्ला स्कूल में सेवेंटी सीटें निकली है। यानी कि जब आप इसका फॉर्म फिल करवाएंगे तब आपको सिलेक्ट करना होता है मीडियम और स्कूल, कौन कौन से स्कूल में आपको एडमिशन लेना है, क्या मीडियम रखना है। इसके बिहाफ पे भी आप स्कूल सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप ये R M P S M U city school select कर सकते हैं जिसमें आपको पैंतालीस सीट मिल रही है। तो ये आप जरूर ध्यान में रखें। और गर्ल्स की अगर बात करें कि गर्ल्स में कितनी सीट अवेलेबल है, तो गर्ल्स में भी ये एम यू गर्ल्स स्कूल है और M U A B K high school है, अब्दुल्ला स्कूल है, इसमें भी सीटें एम यू गर्ल्स में पैंतीस दे रखी है, इसमें भी पैंतीस है और ये अब्दुल्ला में सेवेंटी सीटें से सीटें सेम है, बस आप ये स्कूल देख लें, गर्ल्स के लिए अलग है, उसके लिए अलग है। और उर्दू मीडियम में इसमें दो स्कूल दे रखा है इन्होंने, एम यू गर्ल्स स्कूल और AMU city girls high school. ये दोनों स्कूल अलग अलग है, सारे स्कूल एम यू के ही हैं, बस अलग अलग इसकी बिल्डिंग है। इसकी सीटें जो है चालीस है और इसमें जो है नाइन्टी सीटें। तो जब आप फॉर्म फिल करवाएं तो इसका जरूर ध्यान रखें, पहला प्रीफरेंस वही डालें जिसमें ज्यादा सीटें हैं। अब एज लिमिट की अगर बात करें कि अगर आपके बच्चों को फर्स्ट क्लास में एडमिशन लेना है तो कितनी एज होनी चाहिए, तो इन्होंने जो इस बार एज रख रखी है पाँच से सात साल रख रखी है। ये नॉर्मल होता है, हर बार यही मांगते हैं ये एज। तो पाँच से सात साल के बीच में आपका बच्चा होना चाहिए, जो कैलकुलेट किया जाएगा इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक कैलकुलेट किया जाएगा। ये ऐसी हर साल कैलकुलेट किया जाता है, अगर दो हज़ार पच्चीस हो आगे हो तो मतलब हर साल का यही इनका रहता है। और ये हो गया। अब जो एज अगर आप डायरेक्ट एज देखें आपके बच्चे की कितनी एज है, तो एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह से इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस तक होनी चाहिए। बोथ डेज है आपको दोनों के लिए, अप्रैल एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह से इकतीस मार्च के बीच में आपके बच्चे की डेट ऑफ बर्थ है तो आप इसमें एलिजिबल है, वरना आप नहीं है। जब आप इसका फॉर्म फिल करवाएंगे तब भी आपका एक दिन भी आगे पीछे होगा तो वहीं पे लिखा हुआ जाता है कि आपके बच्चे की एज ज्यादा हो रही है या कम हो रही है। तो इसी एज के बीच में होना चाहिए आपके बच्चे की डेट ऑफ बर्थ, तब जाके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं फर्स्ट क्लास के लिए। एडमिशन टेस्ट की अगर बात करें कैसे टेस्ट होता है, तो इसका रिटन टेस्ट होता है। रिटन टेस्ट जो है वो 85 मार्क्स का है और ये 15 मार्क्स का होगा आपका। इस पे मेरिट बनेगी उसके हिसाब से होगा। रिटन टेस्ट में जो इसका वो होगा वो 25 मार्क्स का कंप्राइज आएगा, इंग्लिश आएगी और आर्थिक और उर्दू एंड जी के आएगी। इसकी अगर डेट की बात करें कि फॉर्म कब से स्टार्ट हुआ है, कब लास्ट डेट है, तो इसकी जो फॉर्म स्टार्ट है, फॉर्म अभी चल रहे हैं। लास्ट डेट की अगर बात करें तो ये ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस तक इसकी लास्ट डेट है। इससे पहले आप फॉर्म जरूर फिल करवा लें, वरना आपको लेट फी लगेगी। लेट फी की भी अभी मैं डेट बता रहा हूँ। अभी जो यह है ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट है। और इसकी जो फीस है, जो आप फॉर्म फिल करवाएंगे तो ऑनलाइन फीस लगेगी, वो आपके छह सौ पचास रुपये लगेगी सिर्फ, और इसके अलावा कुछ नहीं लगेगा। तो ये आपका ग्यारह मार्च से पहले लगेगा। अगर आप किसी वजह से लेट हो जाए, मेरी वीडियो आपने नहीं देख पाई या आपको पता नहीं चला तो एडमिशन नहीं ले पाया, तो अट्ठारह मार्च दो तक है, यानी सात दिन इन्होंने और दे रखा है, आप उसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन लेट फी लगेगी जो आपको टोटल होगी नौ सौ पचास रुपये लेट फी हो जाएगी। तो तीन सौ रुपये लेट फी लगेगी आपको, लेकिन आप इसको फिल कर सकते हैं, अट्ठारह मार्च तक कर सकते हैं इसको फिल। तो ये हो गया। और इसकी करेक्शन डेट भी इन्होंने डाल रखी है, अट्ठारह मार्च लेट फी के साथ है। उसके बाद बीस मार्च से बाईस मार्च के बीच में आप इसको करेक्शन करवा सकते हैं, यानी फॉर्म फिल करते वक्त अगर कोई दिक्कत हो गई, कोई करेक्शन है आपका किसी वजह से गलत हो गया तो आप इसको करेक्शन कर सकते हैं, जो आपका बीस मार्च से बाईस मार्च तक रहेगा। तो ये इसकी डेट है, इसको फॉर्म फिल जरूर करवाएं इस डेट के बीच में। जो टेस्ट के जो इसका होगा, टेस्ट के जो आवर मिलेंगे आपको वो आपके दो घंटे मिलेंगे, टू आवर्स। अब अगर सिक्स क्लास की बात करें कि सिक्स में कैसा एडमिशन हो रहा है, कितनी सीटें हैं, तो बॉयज की अगर बात करें तो दो स्कूल दिखा रहा है इंग्लिश मीडियम में, सिर्फ इंग्लिश मीडियम की अगर बात करें तो S T S school, R R M P S M U city school, ये दो स्कूल दिखा रहे हैं जिसमें सीटें सेम है, चालीस चालीस सीटें हैं। और अगर आप उर्दू मीडियम से करना चाहते हैं सिक्स क्लास में तो इसमें भी आपका ये R M P S school है जिसमें चालीस सीटें हैं। तो फॉर्म फिल करते करते वक्त इसका ध्यान जरूर रखें। गर्ल्स की अगर सीट की बात करें तो गर्ल्स में जो सिर्फ एक ही स्कूल दिखा रहा है सिक्स क्लास में, एम यू गर्ल्स स्कूल, जिसमें चालीस सीटें, सीटें बराबर है। उर्दू में भी आपका एक ही स्कूल है, M U city girls high, इसमें पैंतालीस सीटें है, तो ये ध्यान में रखें। इसका जो क्वालिफिकेशन की बात करें कि अगर किस बिहाफ पे इसका एडमिशन होगा, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए प्रीवियस में, तो फिफ्थ क्लास का आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, फिफ्थ क्लास इनमें कंप्लीट चाहिए इनको, जो यानी कि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो आपको ये मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास। एज लिमिट की अगर बात करें तो एज लिमिट इन्होंने जो मांगी है दस से बारह साल मांगी है, इससे ना ऊपर हो ना नीचे हो। ये ये भी कैलकुलेट जो किया जाएगा इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक आपका कैलकुलेट किया जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो इससे मैच कर सकते हैं, यानी कि एक अप्रैल दो हज़ार बारह से लेके इकतीस मार्च दो हज़ार चौदह तक इसके बीच में आपकी बच्चे की डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म फिल अप्लाई कर सकते हैं। अगर एक दिन भी आगे पीछे हुआ तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। तो अपनी बच्चे की डेट ऑफ बर्थ इससे मैच कर लें, इसके हिसाब से आपका एडमिशन हो जाएगा। अगर रिटन टेस्ट की बात करें कि एडमिशन कैसे होगा, किस बेस पे, तो रिटन टेस्ट होगा इसका जो 85% मार्क्स का होगा। इंटरव्यू उन्होंने रख रखा है, यानी कि आपके बच्चे जब रिटन टेस्ट क्लियर कर लेगा तो इंटरव्यू होगा जो पंद्रह मार्क्स का होगा। इंटरव्यू के बिहाफ पे इसका एडमिशन होगा सिक्स क्लास में। रिटन टेस्ट में जो इसका क्वालिफाई मार्क्स होगा वो आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स होगा, टोटल में जितना भी है फोर्टी परसेंट होना चाहिए। और आपको इंटरव्यू में भी एलिजिबल होना चाहिए, इंटरव्यू भी आपको सिलेक्ट होना चाहिए। इसका जो पेपर होगा वो आपका पच्चीस मार्क कंपटीशन का आएगा और पच्चीस मार्क्स का आपका एमसीक्यू क्वेश्चन आएगा जो इंग्लिश उर्दू हिंदी लैंग्वेज में होगा, तो आप इसको आराम से कर सकते हैं। ये इसमें जो एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे वो साठ मार्क्स के होंगे आपके। इसमें मैथ आएगा और साइंस आएगा, साइंस में आपका वही इन्वायरमेंटल स्टडीज होगा जो थर्टी थर्टी मार्क्स का आएगा। और वही टोटल मार्क्स जो इसमें आपको लाने हैं मिनिमम वो फोर्टी मार्क्स होने चाहिए इंटरव्यू के लिए, जो तब आप एलिजिबल होंगे इंटरव्यू में। सिलेबस होगा किसी बिहाफ पे आ रहा है तो ये जो फिफ्थ क्लास में आपने सीबीएसई या एनसीईआरटी से पढ़ा होगा उसी बिहाफ पे आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। इसकी अगर लास्ट डेट की बात करें फॉर्म कब इसका है तो इसकी भी सेम लास्ट डेट है, ग्यारह मार्च इसकी लास्ट डेट है, विद सात सौ रुपये इसकी फीस है। तो लास्ट डेट ये हो गया। और दूसरा अगर आप लेट फी के साथ करें तो अट्ठारह मार्च हो गया, इसमें आपकी वही हज़ार रुपये तीन सौ रुपये बढ़ जाएगी, हज़ार रुपये हो जाएगी फीस की। अगर करेक्शन की बात करें तो बीस मार्च से बाईस मार्च सेम ही है, इसी बीच में आप करेक्शन कर सकते हैं। ड्यूरेशन जो हो गया एग्जाम ये आपका दो घंटे ही होगा। नाइन्थ क्लास की अगर बात करें कि नाइन्थ क्लास में है तो नाइन्थ क्लास का जो स्कूल इन्होंने दिखा रहा है एस टी एस स्कूल है, R M P S M U है, ए बी के हाई स्कूल है, जो ये आपका इंग्लिश मीडियम का बताया मैंने। इसमें उर्दू मीडियम है ही नहीं, सिर्फ इंग्लिश मीडियम का दे रखा है। इसी में सीटें निकली हैं, नाइनटीन नाइनटी सीटें सब में निकाली है इन्होंने। ये तीन स्कूल है, तो जब आप फॉर्म फिल करें तो अपने हिसाब से कर सकते हैं। हॉस्टल जिस हिसाब से हॉस्टल मिल रहा है जिसमें वो पहले डाल दें आप, क्योंकि आपका बच्चा किसी और स्टेट से होगा तो हॉस्टल तो दिलाना जरूरी है, इसलिए उसके हिसाब से डाल दें। हॉस्टल की भी मैंने इस वीडियो में बताया कि कैसे किसमें कितनी सीट है, कैसे निकलता है, किसमें हॉस्टल है, तो वो भी आप अच्छे से देखें। और ये एक और इंग्लिश मीडियम है जो गर्ल्स के लिए है, गर्ल्स में भी इंग्लिश मीडियम का रखा है। इसमें दो स्कूल है, एमयू गर्ल्स और एमयू ए बी के, दोनों में नाइनटीन नाइनटी सीट है। तो ये हो गया। अब अगर इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें क्या चाहिए, तो एट क्लास इसमें पास मांग रहे हैं आपका, तो पास होना चाहिए बच्चा आपका एट क्लास मार्कशीट होनी चाहिए उसकी कंप्लीट की। और जो एज लिमिट की अगर बात करें तो एज लिमिट सिर्फ तेरह से पंद्रह साल चाहिए, ना एक दिन आगे ना एक दिन पीछे। और इकतीस मार्च तक ये भी कैलकुलेट किया जाएगा। अगर डेट ऑफ बर्थ की बात करें कि तो आपका बच्चा एक अप्रैल दो हज़ार नौ से इकतीस मार्च दो हज़ार ग्यारह के बीच में होनी चाहिए। अगर इससे आगे पीछे एक दिन भी हुआ तो फॉर्म ही फिल नहीं होगा, जब आप फॉर्म फिल करेंगे तब भी नहीं होगा, ये जरूर ध्यान में रखें। और इसका टेस्ट की बात करें तो टेस्ट में वही रिटन टेस्ट है और इसका भी, इसमें भी इंटरव्यू होगा। 85% का रिटर्न होगा, 15% मार्क्स का इंटरव्यू होगा। और इसमें भी नॉर्मल आपको मिनिमम 40% मार्क्स चाहिए एलिजिबल होने के लिए इंटरव्यू के लिए। और इसमें भी आप देख लें, ये 25 मार्क्स का कन्वर्सेशन आएगा और एमसीक्यू क्वेश्चन आएगा 25 मार्क्स का, टोटल साठ मार्क्स का आएगा एमसीक्यू क्वेश्चन का। इसमें भी मैथ और साइंस दोनों आ रही है, तीस तीस मार्क्स की आ रही है। इसका जो सिलेबस है ये भी एट क्लास का आएगा आपका सीबीएसई या एनसीईआरटी से, तो इसी के थ्रू आप तैयारी करें। सीबीएसई एनसीईआरटी की बुक ले लें एट क्लास की, या आपने जो अलग से भी एट क्लास का पढ़ ही रखा होगा तो उसकी भी अच्छे से तैयारी कर लें अपनी बुक की सीबीएसई से। तो लास्ट डेट इसकी भी ग्यारह मार्च है दो हज़ार चौबीस। इसकी फीस जो है सात सौ पचास रुपये, पचास रुपये इसमें ज़्यादा हो गया पहले से। लेट फी के साथ लास्ट डेट है अट्ठारह मार्च है, इसमें एक हज़ार पचास रुपये। ये भी जो है करेक्शन डेट है वो बीस मार्च से बाईस मार्च है, दो घंटे का इसका टेस्ट होगा। तो ये तो सारे उसकी आपकी मैंने डेट बता दी कैसे कैसे होगा। अगर विजुअली हैंडीकेप बच्चा आपका थोड़ा किसी वजह से हैंडीकेप है, उसका सर्टिफिकेट बना हुआ है, तो ये सारी चीज़ उनको आप, आपको एडमिशन का टाइम देनी पड़ेगी। जब आपका बच्चा सिलेक्शन होगा, आपके बच्चे का नाम आएगा, तो उसके बाद आपको ये सारी चीज़ें दिखानी होंगी जो एक मई दो हज़ार चौबीस से पहले होगी सारी चीज़ें। और इसके लिए अलग से एक, एक स्कूल बना रखा है इन्होंने, आपके बच्चा का हैंडीकेप है तो Ahmadi school for visually challenge, इनके लिए विजुअली चैलेंज वालों के लिए एक अलग से स्कूल इन्होंने दे रखा है। चीज़ मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है, अभी भी कोई चीज़ रह गई हो तो आप नीचे करें कमेंट में जरूर मैसेज करें, मैं पूरी डिटेल देने की कोशिश करूंगा उसमें। आपको फॉर्म कैसे भराता है इस पर भी चैनल पर वीडियो बनी हुई है, तो वो भी आप देख सकते हैं इसकी। और जामिया के बारे में भी अगर आप जानना चाहते हैं, फर्स्ट सिक्स नाइन्थ ये सब में कैसे एडमिशन होता है, नर्सरी के जी फर्स्ट में लकी ड्रॉ है या एडमिशन है, ये सब तो मैंने पूरी पूरा उसका प्रोस्पेक्टस बता रखा है, वो भी चैनल पर डला हुआ है, तो आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और शेयर जरूर करें आप लोग।